नमस्कार दोस्तों, Adobe Photoshop के इस ट्यूटोरियल में आज हम Marquee Tool के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Marquee Tool इमेज एडिटिंग में काम आने वाला एक बहुत ही खास टूल है। टूल पैनल को यहाँ से आप सिंगल कॉलम या डबल कॉलम में सेट कर सकते हैं। टूल पैनल में ये दो नंबर पे है। इसका शॉर्टकट है M। इसके अंदर चार ऑप्शंस है: rectangular marquee tool, elliptical marquee tool, single row marquee tool और Single Column Marquee Tool. यह एक सिलेक्शन टूल है जिसमें आप सिलेक्शन करके रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, सर्कल या इन जैसे शेप बना सकते हैं। Rectangular Marquee Tool और Elliptical Marquee Tool का यूज़ ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करके उसमें कलर चेंज करने के लिए कर सकते हैं, इमेज में से कोई ऑब्जेक्ट कट करने के लिए कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट कट करके उसका नया लेयर बनाने के लिए कर सकते हैं, या फिर इमेज के किसी ऑब्जेक्ट को काट के उसकी जगह कोई नया ऑब्जेक्ट लगा सकते हैं। जबकि Single Row Marquee Tool और Single Column Marquee Tool का यूज़ ज़्यादातर वेब डिजाइनिंग के लिए होता है। तो चलिए इसे वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले Rectangular Marquee Tool को सिलेक्ट करते हैं। Rectangular Marquee Tool की मदद से हम अलग-अलग टाइप के रेक्टेंगुलर शेप का सिलेक्शन कर सकते हैं। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें परफेक्ट स्क्वायर का सिलेक्शन करना है तो शिफ्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करेंगे तो परफेक्ट स्क्वायर शेप का सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें इस पॉइंट को सेंटर में रखते हुए रेक्टेंगुलर शेप में सिलेक्शन करना है तो ऑल्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करने से ये पॉइंट एग्जैक्ट सिलेक्शन के सेंटर में ही आएगा। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें इस पॉइंट को परफेक्ट स्क्वायर सिलेक्शन के सेंटर में रखना है तो ऑल्ट प्लस शिफ्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करने से ये पॉइंट परफेक्ट स्क्वायर सिलेक्शन के सेंटर में ही आएगा। अब अगर इस सिलेक्शन को मूव करना है तो सिंपल इसे ड्रैग करके आप जहां चाहे वहां मूव कर सकते हैं। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब हम Elliptical Marquee Tool को सिलेक्ट करते हैं। Elliptical Marquee Tool का यूज़ करके हम डिफरेंट टाइप के एलिप्टिकल शेप का सिलेक्शन कर सकते हैं इस तरह से। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें परफेक्ट सर्कल का सिलेक्शन करना है तो शिफ्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करेंगे तो परफेक्ट सर्कल शेप में सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें इस पॉइंट को सेंटर में रखते हुए एलिप्टिकल शेप में सिलेक्शन करना है तो ऑल्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करने से ये पॉइंट एग्जैक्ट सिलेक्शन के सेंटर में ही आएगा।
इस तरह से। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। अब अगर हमें इस पॉइंट को परफेक्ट सर्कल सिलेक्शन के सेंटर में रखना है तो ऑल्ट प्लस शिफ्ट की प्रेस करके सिलेक्शन करने से ये पॉइंट परफेक्ट सर्कल सिलेक्शन के सेंटर में ही आएगा। अब अगर इस सिलेक्शन को मूव करना है तो इसे भी ड्रैग करके आप जहां चाहे वहां मूव कर सकते हैं। सिलेक्शन को दूर करने के लिए शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस डी। यहाँ पे आप शिफ्ट प्लस M प्रेस करके Rectangular Marquee Tool से Elliptical Marquee Tool और Elliptical Marquee Tool से Rectangular Marquee Tool पे जा सकते हैं। इस तरह से। सिलेक्शन करते वक्त अगर आप ग्रिड, स्लाइस और डॉक्यूमेंट बाउंड्स का यूज़ करेंगे तो सिलेक्शन को अलाइन करने में आसानी होगी। अब हम ऑप्शंस बार पे चलते हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन है न्यू सिलेक्शन। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आप जितने भी सिलेक्शन करेंगे वो न्यू सिलेक्शन ही होंगे। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है ऐड टू सिलेक्शन। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद कोई सिलेक्शन करते हैं और दूसरा सिलेक्शन पहले वाले सिलेक्शन पे ओवरलैप हो रहा है तो दोनों सिलेक्शन जुड़ जाएंगे इस तरह से। अब तीसरा ऑप्शन है सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से पहले वाले सिलेक्शन के ऊपर दूसरा सिलेक्शन करने से दूसरे वाले सिलेक्शन का जितना भाग पहले वाले सिलेक्शन पे ओवरलैप हो रहा है उतना भाग पहले वाले सिलेक्शन से कट हो जाएगा इस तरह से। अब चौथा ऑप्शन है इंटरसेक्ट विथ सिलेक्शन। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से दो सिलेक्शन का जो भी भाग एक दूसरे पे ओवरलैप होगा उतना ही भाग रहेगा, यानी कि ओवरलैप वाला हिस्सा रहेगा और बाकी का सारा सिलेक्शन दूर हो जाएगा इस तरह से। अब हम यहाँ पे किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे इसे सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से कलर सिलेक्ट करेंगे, ओके, और यहाँ से पेंट बकेट टूल सिलेक्ट करेंगे और इस सिलेक्शन में कलर फिल करेंगे, सिंपल। उसी तरह से किसी भी शेप को सिलेक्ट करके उसका कलर चेंज कर सकते हैं। Marquee Tool की मदद से किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके उसे कट भी कर सकते हैं। यहाँ पे Elliptical Marquee Tool सिलेक्ट करके स्ट्रॉबेरी को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्शन को ड्रैग करके स्ट्रॉबेरी पे एडजस्ट करते हैं यहाँ पे राइट क्लिक करके फ्री ट्रांसफॉर्म सिलेक्ट करेंगे। उसके साथ ही सिलेक्शन पे ट्रांसफॉर्म पॉइंट आ जाएंगे और इसकी मदद से सिलेक्शन को छोटा या बड़ा कर सकते हैं, सिलेक्शन को एडजस्ट कर सकते हैं। अब एंटर की प्रेस करनी है। अब यहाँ फेदर वैल्यू एंटर करेंगे और सिलेक्शन पे राइट क्लिक करके लेयर वाया कॉपी सिलेक्ट करेंगे। उसके साथ ही नए लेयर में सिलेक्शन की एक कॉपी तैयार हो जाएगी। अब इस कॉपी को मूव टूल की मदद से ड्रैग करके कहीं भी मूव कर सकते हैं। अब Rectangular Marquee Tool सिलेक्ट करते हैं और उसकी मदद से इस पेड़ का सिलेक्शन करते हैं। सिलेक्शन करके सिलेक्शन पे राइट क्लिक करते हैं और लेयर वाया कट सिलेक्ट करते हैं। इसके साथ ही सिलेक्शन किया हुआ भाग कट होके उसका नया लेयर बन जाएगा। अब सिलेक्शन किया हुआ भाग इमेज से अलग हो गया है। इस बार Elliptical Marquee Tool से इस पेड़ का सिलेक्शन करते हैं। अब मूव टूल सिलेक्ट करते हैं और इस सिलेक्शन को ड्रैग करते हैं। सिंपल इमेज को कट करने का आसान तरीका। अब इस सिलेक्शन पे राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पे कंटेंट अवेयर सिलेक्ट करेंगे और ओके। यहाँ पे ओके पे क्लिक करते ही इमेज से सिलेक्शन रिमूव हो जाएगा। यहाँ पे मेरे पास एक दूसरी इमेज है, पहले इसे जूम कर लेते हैं। अब यहाँ से Rectangular Marquee Tool सिलेक्ट करते हैं और इस पत्थर को Rectangular Marquee Tool से सिलेक्ट करते हैं। अब सिलेक्शन पे राइट क्लिक करके लेयर वाया कॉपी सिलेक्ट करेंगे। लेयर वाया कॉपी सिलेक्ट करते ही इस सिलेक्शन की एक कॉपी नए लेयर में सेव हो जाएगी। अब इस सिलेक्शन की कॉपी को मूव टूल की मदद से ड्रैग करके इसके ऊपर एडजस्ट करेंगे। अब इमेज को फिट स्क्रीन पे क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इमेज में किया हुआ एडिटिंग एकदम नेचुरल लग रहा है। अब ऑप्शंस बार पे चलते हैं। यहाँ पे फेदर वैल्यू 0 से लेके 250 तक एंटर कर सकते हैं। फेदर वैल्यू इमेज की एजिस को ब्लर करती है और इससे इमेज की एज डिटेल लॉस्ट होती है। Anti-alias option marquee tool में Elliptical Marquee Tool का यूज़ करते वक्त ही Anti-alias option को टिक कर सकते हैं। Anti-alias option सिलेक्शन को कॉपी, कट और पेस्ट करते वक्त यूजफुल है।
Anti-Alias option कट की हुई इमेज की जैग्ड एजिस को एज पिक्सल्स और बैकग्राउंड पिक्सल के बीच सॉफ्ट कलर ट्रांजिशन क्रिएट करके एजिस को स्मूथ बनाता है। Anti-Alias option को टिक रखते वक्त फेदर रेडियस जीरो होना ज़रूरी है। Anti-Alias option को सिलेक्शन करने से पहले टिक करना ज़रूरी है, क्योंकि सिलेक्शन करने के बाद इसे ऐड नहीं कर सकते। अब यहाँ पे Anti-Alias option टिक करने से क्या फ़र्क पड़ता है इसके बारे में देखेंगे। अब इसी इमेज पे मैं Elliptical Marquee Tool द्वारा दो बार सिलेक्शन करूँगा, एक बार Anti-Alias option को टिक किए बिना और दूसरी बार Anti-Alias option को टिक करके, और दोनों सिलेक्शन को मैं यहाँ दूसरे डॉक्यूमेंट विंडो पे रखूँगा। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड की इमेज का सिलेक्शन करते वक्त Anti-Alias option अनचेक किया हुआ था और राइट साइड की इमेज का सिलेक्शन करते वक्त Anti-Alias option चेक किया था। अब इसे जूम करके देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड वाली इमेज की एजिस जिगजैग वाली है और राइट साइड वाली इमेज की एजिस स्मूथ है। यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है style, sets how marquee tool draws. इसका मतलब यह है कि Marquee Tool की मदद से हम जो भी सिलेक्शन करेंगे वो किस अनुपात में होगा, किस रेशियो में होगा। यहाँ पे हमारे पास तीन अलग-अलग ऑप्शन है, नॉर्मल, फिक्स रेशियो और फिक्स साइज। यहाँ पे पहला ऑप्शन है नॉर्मल। इसे सिलेक्ट करने के बाद हम जो भी सिलेक्शन करेंगे वो हम जहाँ तक ड्रॉ करेंगे वहाँ तक यह सिलेक्शन होगा, उस साइज में होगा। अब अगर हम यहाँ पे फिक्स रेशियो सिलेक्ट करते हैं और विड्थ और हाइट वन वन एंटर करते हैं, उसके बाद Rectangular Marquee Tool से अगर सिलेक्शन करते हैं तो वो परफेक्ट स्क्वायर सिलेक्ट होगा। उसी तरह से अगर हम Elliptical Marquee Tool से सिलेक्शन करते हैं तो वो परफेक्ट सर्कल ड्रॉ होगा। अब अगर यहाँ पे मैं विड्थ दो कर देता हूँ और हाइट एक ही रखता हूँ, अब अगर मैं Elliptical Marquee Tool से सिलेक्शन करता हूँ तो मेरे सिलेक्शन की विड्थ हाइट से डबल होगी। उसी तरह से Rectangular Marquee Tool को सिलेक्ट करके अगर विड्थ दो और हाइट एक रखता हूँ, उसके बाद अगर मैं सिलेक्शन करता हूँ तो सिलेक्शन की विड्थ हाइट से डबल होगी। यहाँ पे फिक्स रेशियो में सिलेक्शन की विड्थ और हाइट के रेशियो को ही फिक्स कर सकते हैं, जबकि सिलेक्शन की साइज फ्रीली सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे फिक्स साइज ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे सिलेक्शन की विड्थ और हाइट को एंटर करके फिक्स साइज का सिलेक्शन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे Rectangular Marquee Tool में विड्थ 500 पिक्सल सिलेक्ट करता हूँ और हाइट 1000 पिक्सल सिलेक्ट करता हूँ। इसके साथ ही यहाँ पे 500 पिक्सल बाय 1000 पिक्सल का सिलेक्शन हो गया है।
अब यहाँ पे Elliptical Marquee Tool सिलेक्ट करके विड्थ 600 पिक्सल एंटर करता हूँ और हाइट और हाइट भी 600 पिक्सल एंटर करता हूँ। तो यहाँ पे 600 पिक्सल बाय 600 पिक्सल का सिलेक्शन हो जाएगा। Single row marquee tool, single column marquee tool और रिफाइन एज ऑप्शन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।